Hello friends, this is S P Singh and welcome to smarter everyday. Dear friends, अगर मैं बात करूं प्रॉपर तरीके से कानपुर यूनिवर्सिटी की, तो कानपुर यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग जो आपका b.Ed 1st Semester है उसमें पेपर थर्ड है आपका शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य। ठीक है, तो इसके आज हम 50 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपके लिए लेकर के आए हैं जो कि बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे, एक से बढ़कर एक क्वेश्चंस हैं। तो जो भी स्टूडेंट क्लास में लास्ट तक बना रहेगा वो बहुत कुछ सीखने वाला है। आपका यूनिट फर्स्ट, चैप्टर फर्स्ट है आपका शैक्षिक मनोविज्ञान एवं मानव विकास, ये आपका फर्स्ट चैप्टर का नाम है। ठीक है, यूनिट भी आपकी ये फर्स्ट है। तो चलिए इन बेहतरीन क्वेश्चंस को आज हम डीपली समझ लेते हैं। देखिए, तो पूरे 50 क्वेश्चंस का कलेक्शन है इसमें, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है इसलिए इसमें क्वेश्चंस जो है पूरे 50 क्वेश्चंस मैंने डाले हैं, एक से बढ़कर एक क्वेश्चंस हैं। देखिए, ठीक है, 50 क्वेश्चंस का कलेक्शन है इसमें। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत में सर्वप्रथम, देखिए, भारत में सर्वप्रथम मनोविज्ञान की प्रयोगशाला की स्थापना कहाँ पर हुई थी? भारत में सबसे पहली बार सॉरी पहली बार मनोविज्ञान की जो प्रयोगशाला थी वो कहाँ उसकी स्थापना हुई थी? कलकत्ता में, दिल्ली में, अलीगढ़ में या फिर बनारस में? तो यहाँ पे जो पहली बार मनोविज्ञान प्रयोगशाला की स्थापना हुई थी वह कलकत्ता में हुई थी। ठीक है, कहाँ हुई थी? कलकत्ता में हुई थी। A one is the right answer. बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारे सामने, मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला स्थापित किसने की थी? किसने स्थापित की थी? एल्फ्रेड बिने, एटकिंसन, वुंट या फिर कैटिल ने? तो यहाँ पे कैटिल ने स्थापित की थी। किसने? कैटिल ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारत में मनोविज्ञान की प्रयोगशाला की सर्वप्रथम स्थापना कब हुई? अब सन पूछ रहा है, पैंतीस, अठारह सौ चौवन, उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ पच्चीस। Which one is the right answer? तो इसमें हम जाएंगे 1916 के साथ। ठीक है, कब हुई थी? 1916 में। भारत में मनोविज्ञान की जो प्रयोगशाला की सर्वप्रथम स्थापना थी वह 1916 में हुई थी। एक से बढ़कर एक क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान की परिभाषा कहाँ से प्रारंभ हुई? आत्मा से, मन से, चेतना से, व्यवहार से। तो मनोविज्ञान की जो परिभाषा है वह मन से शुरू हुई, मन से प्रारंभ हुई। कहाँ से? मन से।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, ऐसा कौन कहते हैं? अरस्तु, विलियम, वॉटसन, थॉर्नडाइक। मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है ऐसा कहने वाले हैं वॉटसन। कौन है? वॉटसन कहते हैं कि जो मनोविज्ञान है वह व्यवहार का विज्ञान है। शिक्षा एवं मनोविज्ञान किसकी शाखा है? दर्शन शास्त्र की, समाजशास्त्र की, राजनीति शास्त्र की, मनोविज्ञान की। तो शिक्षा एवं मनोविज्ञान जो है वह दर्शन शास्त्र की शाखा कही जाती है। किसकी शाखा है? दर्शन शास्त्र की। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ देखिए। प्रथम मनोविज्ञान प्रयोगशाला स्थापित करने वाले कौन थे? पहली मनोविज्ञान प्रयोगशाला स्थापित करने वाले कौन थे? थॉर्नडाइक, वेबर, फैंकनर, वुंट। तो यहाँ पे वुंट कौन है? वुंट। प्रथम मनोविज्ञान प्रयोगशाला स्थापित करने वाले कौन थे? वुंट थे। क्वेश्चन नंबर एट, बाल मनोविज्ञान निम्नलिखित में से किसके व्यवहार का अध्ययन करता है? बालक का, वृद्ध का, प्रौढ़ का, किशोर का। तो ऐसे क्वेश्चंस को याद करने की जरूरत नहीं है, इनको सिर्फ आप समझे, समझ लीजिए कि बात हो रही है बाल मनोविज्ञान की। तो जो बाल मनोविज्ञान है तो जाहिर सी बात है जब बाल मनोविज्ञान है तो वह बालक के ही व्यवहार का अध्ययन भी करेगा। ठीक है, बालक का, बाल मनोविज्ञान किसका अध्ययन करता है? बालक का। मनोविज्ञान की प्रकृति किस प्रकार की है? कलात्मक, दार्शनिक, वैज्ञानिक, साहित्यिक। तो मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है? वैज्ञानिक है। कैसी है? वैज्ञानिक है। ठीक है, option C is the right answer. मनोविज्ञान के प्रति जो प्रकृति है वह वैज्ञानिक है। शाब्दिक अर्थों में साइकोलॉजी से तात्पर्य क्या है? साइकोलॉजी का क्या मतलब है? आत्मा का ज्ञान, मन का ज्ञान, या फिर उपरोक्त दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे साइकोलॉजी का मतलब है आत्मा का ज्ञान। किसका? आत्मा का ज्ञान। Option A is the right answer. आधुनिक मनोविज्ञान के जनक माने जाते हैं। आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? Skinner, William James, Woodworth, Watson. आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कहे जाने वाले विलियम जेम्स हैं। कौन है? William James. Second one is the right answer. वर्तमान में शिक्षा मनोविज्ञान किस अवस्था में है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, वृद्धावस्था। तो वर्तमान में जो शिक्षा मनोविज्ञान है वह शैशवावस्था में है। किस अवस्था में है? शैशवावस्था में है। Option A is the right answer. Question number thirteen, Thorndike ने शिक्षा मनोविज्ञान का कैसा रूप प्रदान किया? निश्चित एवं स्पष्ट, अनियमित, आंशिक स्पष्ट या फिर उपरोक्त सभी प्रकार का रूप प्रदान किया। तो थॉर्नडाइक ने निश्चित और स्पष्ट रूप मनोविज्ञान का प्रदान किया। थॉर्नडाइक ने शिक्षा मनोविज्ञान का निश्चित और स्पष्ट रूप प्रदान किया। Option A is the right answer.
बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान किसका है? बाल मनोविज्ञान के अनुसार बालक का, प्रशासक का, अध्यापक का या फिर अभिभावक का। तो यहाँ पे बात हो रही है बाल मनोविज्ञान की, तो बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान बालक का है। किसका है? बालक का है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। शिक्षा मनोविज्ञान के मुख्य तत्व कौन है? शिक्षार्थी, सीखने की प्रक्रिया, अध्यापक या फिर ये सभी। तो यहाँ पे शिक्षा मनोविज्ञान के मुख्य तत्व के रूप में कौन है? शिक्षार्थी भी है, सीखने की प्रक्रिया भी है, अध्यापक भी है। तो हम चले जाएंगे ऑप्शन डी के साथ में, यानी कि सारे के सारे सही है। यहाँ पे बात पूरी सही है। शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि यानी कि सटीक टीचिंग मेथड कौन सा है? मॉन्टेसरी विधि, खेल विधि, किंडरगार्टन। तो शैशवावस्था में बच्चे को किंडरगार्टन, खेल, मॉन्टेसरी हर तरीके से सिखाने का प्रयास किया जाता है, इसलिए ऑप्शन डी के साथ में हम चले जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने 17 नंबर, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत का प्रतिपादक था कौन था? कैटिल, ऑलपोर्ट, सिगमंड फ्रायड या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले सिगमंड फ्रायड थे। कौन थे? फ्रायड, जिनका पूरा नाम है सिगमंड फ्रायड। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक माना जाता है। प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक कौन माना जाता है? स्किनर, थॉर्नडाइक, फ्रॉबेल या फिर कोई नहीं। तो प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक माने जाने वाले कौन है? थॉर्नडाइक है। थॉर्नडाइक प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मनोविज्ञान विषय की उत्पत्ति किस विषय की शाखा के रूप में हुई थी? क्वेश्चन को समझिए, मनोविज्ञान जो सब्जेक्ट है इसकी उत्पत्ति किस विषय की शाखा के रूप में हुई थी? तर्कशास्त्र, समाजशास्त्र, दर्शन शास्त्र या फिर कोई नहीं। तो यहाँ पे दर्शन शास्त्र के रूप में मनोविज्ञान विषय की उत्पत्ति दर्शन शास्त्र की शाखा के रूप में हुई थी। दर्शन शास्त्र यानी कि option C is the right answer. Psychology शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? लैटिन, फ्रेंच, यूनानी, ग्रीक। तो साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द से हुई है, लैटिन भाषा से हुई है। जो साइकोलॉजी शब्द है वो कहाँ से आया है? लैटिन भाषा से आया है। आपके चैप्टर का नाम ही शैक्षिक मनोविज्ञान है, तो जाहिर सी बात है कि इसी प्रकार के क्वेश्चंस में पूछे जाएंगे। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में योगदान नहीं है, शिक्षा के सैद्धांतिक पक्ष पर बल नहीं है, शिक्षा का बाल केंद्रित होना, पाठ्यक्रम सुधार या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे शिक्षा का सैद्धांतिक पक्ष पर बल, यह मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में योगदान इस बात पर नहीं है। Option A is the right answer.
शिक्षा मनोविज्ञान आवश्यक है शिक्षकों के लिए, छात्रों के लिए, अभिभावकों के लिए या फिर इन सभी के लिए। तो जो शिक्षा मनोविज्ञान है वह टीचर्स के लिए भी, स्टूडेंट्स के लिए भी, गार्जियन के लिए भी, तो इन सभी के लिए आवश्यक है। Option D is the right answer. बढ़ जाएंगे क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। शिक्षा मनोविज्ञान का योगदान है अनुशासन के लिए, बाल विकास के ज्ञान हेतु, मूल्यांकन हेतु या फिर सर्वांगीण विकास के लिए। तो शिक्षा मनोविज्ञान का विकास सर्वांगीण, जो शिक्षा मनोविज्ञान का योगदान है वह सर्वांगीण विकास के लिए किया जाता है, चाहे वह अनुशासन हो, बाल विकास के ज्ञान हो, मूल्यांकन हो, आकलन हो, कुछ भी हो, यानी सर्वांगीण में हर प्रकार का विकास इंक्लूड हो जाता है। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ। क्वेश्चन 24 कहता है शिक्षा मनोविज्ञान की भूमिका होती है किस बात को लेकर के? स्वयं को समझने में, बालक को समझने में, संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया में या फिर शिक्षण विधियों के चयन में। तो शिक्षा मनोविज्ञान की भूमिका संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया में होती है, संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाएंगे। साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? अभी हमने जाना था साइकोलॉजी शब्द कहां से आया है, लैटिन भाषा से आया है। साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? अरस्तु, रुडोल्फ गोयकाल, गोइकल या फिर प्लेटो, थॉर्नडाइक। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। सही कौन सा है इसमें? सही है इसमें रुडोल्फ गोइकल ने सबसे पहले साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था। किसने? रुडोल्फ गोइकल ने। बढ़ जाएंगे क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। शिक्षा मनोविज्ञान से जानकारी प्राप्त नहीं होती है किस बात की? बालक के विषय में जानकारी नहीं मिलती है, आत्मा के विषय में, स्वयं के विषय में या फिर अनुशासनहीनता के विषय में। तो यहां से शिक्षा मनोविज्ञान से जानकारी प्राप्त नहीं होती है। कहां से? आत्मा के विषय में। किसके बारे में? आत्मा के विषय में। ठीक है, option B is the right answer, आत्मा के विषय में। शिक्षा मनोविज्ञान के विषय में, विषय क्षेत्र में शामिल नहीं है। बुद्धि मापन, मूल्यांकन, अनुशासन, औद्योगिक अध्ययन। शिक्षा मनोविज्ञान के विषय क्षेत्र में कौन सी चीज शामिल नहीं है? औद्योगिक अध्ययन शामिल नहीं है। ठीक है, option D is the right answer. बढ़ जाएंगे क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ। मनोविज्ञान के अध्ययन की इकाई है संस्कृति, समाज, व्यक्तिक या फिर समूह। तो मनोविज्ञान के अध्ययन की इकाई कौन है? व्यक्तिक। व्यक्तिक, option C is the right answer. सुकरात की अध्ययन पद्धति को कहा जाता है, सुकरात की जो अध्ययन पद्धति थी उसको क्या कहा जाता है? विकासात्मक पद्धति, द्वंद्वात्मक पद्धति, प्रयोगात्मक पद्धति या फिर अनुकरणात्मक पद्धति। तो सुकरात की अध्ययन पद्धति को क्या, क्या, को क्या कहा जाता है? द्वंद्वात्मक पद्धति। Option B is the right answer, द्वंद्वात्मक पद्धति। ठीक है, चलिए बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ।
शिक्षा मनोविज्ञान में अनुकरण को विशेष महत्व दिया है। अनुकरण, अनुकरण मतलब नकल करना, इसको किसने इस बात पर बल दिया है? प्लेटो, रूसो, जॉन लॉक या फिर अरस्तु। तो यहाँ पे इस बात को जोर देने वाले हैं प्लेटो। शिक्षा मनोविज्ञान में अनुकरण को विशेष महत्व कौन देते हैं? प्लेटो देते हैं। करके सीखना, लर्निंग बाय डूइंग के सिद्धांत के पक्षधर कौन है? Pavlov, Sigmund Freud, Froebel, John Dewey. Which one is the right answer here? तो यहाँ पे ऑप्शन डी जॉन डीवी। करका, करके सीखना है यानी कि लर्निंग बाय डूइंग के सिद्धांत के पक्षधर कौन है? जॉन डीवी है। Option D is the right answer. Next one, ज्ञानात्मक पक्ष का अंतिम स्वर क्या है? अवबोध, विश्लेषण, मूल्यांकन, संश्लेषण। यहाँ पे जो ज्ञान, ज्ञानात्मक पक्ष का अंतिम स्वर है वह मूल्यांकन है। क्या है? मूल्यांकन सा। ठीक है, चलिए, मनोविज्ञान का अतीत लंबा है परंतु इसका इतिहास छोटा है, यह कथन किसने दिया? वुडवर्थ, मर्फी, बोरिंग, एबिंगहॉस। कौन है ऐसा कहने वाले? ऐसा कहने वाले हैं एबिंगहॉस। मनोविज्ञान का अतीत लंबा है परंतु इतिहास, इसका इतिहास छोटा है, ऐसा एबिंगहॉस कहते हैं। चलिए बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की तरफ। मनोविज्ञान डैश का अध्ययन है, किसका? प्रत्यक्षण का, समाजीकरण, संवेदन, व्यवहार। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, सही क्या होगा इसमें? व्यवहार। मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन है, किसका? व्यवहार का। मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन है। मानव विकास होता है मात्रात्मक, गुणात्मक या फिर एक सीमा तक, या फिर मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों। तो जो मानव विकास होता है वह मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों होता है, यानी कि ऑप्शन डी सही है। आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ। देखिए, प्राथमिक स्तर की शिक्षा आधारित होनी चाहिए सैद्धांतिक तथ्यों पर, छात्र सक्रियता पर, भाषण पर या फिर पाठ्यपुस्तक पर। प्राथमिक स्तर की शिक्षा किस पर बेस्ड होनी चाहिए? तो प्राथमिक स्तर की शिक्षा छात्र सक्रियता पर आधारित होनी चाहिए, स्टूडेंट की एक्टिविटी पर, सक्रियता पर। क्वेश्चन नंबर 37 है, निम्न में से कौन सा शैक्षिक मनोविज्ञान का क्षेत्र नहीं है? नहीं पूछ रहा है। व्यक्तिगत समानताएं, मूल्यांकन, पाठ्यक्रम का निर्माण या फिर अधिगम। यहाँ पे जो व्यक्तिगत समानताएं हैं वह शैक्षिक मनोविज्ञान का क्षेत्र नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ। शिक्षा मनोविज्ञान संबंधित है अधिगमकर्ता से, अधिगम प्रक्रिया से, अधिगम स्थितियों से या फिर उपरोक्त सभी से।
यहाँ पे जो शिक्षा मनोविज्ञान है वह अधिगमकर्ता से भी संबंधित है, अधिगम प्रक्रिया से भी संबंधित है, अधिगम स्थितियों से भी संबंधित है, इसलिए option D is the right answer. उपरोक्त सभी के साथ हम चले जाएंगे। मानकीकृत परीक्षण का क्या अर्थ है? विश्वसनीयता, वैधता, मानक या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे मानकीकृत परीक्षण का मतलब विश्वसनीयता भी होता है, वैधता भी होता है, मानक भी होता है। ठीक है, तो option D is the right answer over here. ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाएंगे क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ। देखिए, बाल केंद्रित शिक्षा किसकी देन है? शिक्षा शास्त्रियों की, मनोवैज्ञानिक निष्कर्षों की, शिक्षा मनोविज्ञान की या फिर उपरोक्त सभी की देन है। तो जो बाल केंद्रित शिक्षा है वह शिक्षा मनोविज्ञान की देन है। किसकी देन है? शिक्षा मनोविज्ञान की। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ बढ़ते हैं। अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत किसने दिया था? Skinner, Stephen, Crow and Crow, Kohler. चार ऑप्शन आपके सामने हैं, सही क्या है? तो यहाँ पे सही है कोहलर। अधिगम, अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत किसने दिया था? कोहलर ने। किसने दिया? कोहलर ने। निम्न में से शिक्षा की वर्तमान विशेषताएं क्या हैं? बालक की विभिन्न अवस्थाओं का महत्व, बाल केंद्रित शिक्षा, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का महत्व या फिर उपरोक्त सभी। तो शिक्षा की वर्तमान विशेषताएं में क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। बालक की विभिन्न अवस्थाओं का महत्व भी है, बाल केंद्रित शिक्षा भी है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का भी महत्व है। तो जाहिर सी बात है हम चले जाएंगे ऑप्शन नंबर डी के साथ में। 43 देखिए, आधुनिक मनोविज्ञान की विषय वस्तु आंतरिक अनुभव, उत्तेजना अनुक्रिया, उपरोक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आधुनिक मनोविज्ञान की विषय वस्तु आंतरिक अनुभव भी है, उत्तेजन अनुक्रिया भी है, यानी कि उपरोक्त दोनों को हम टिक कर, कर देंगे। ठीक है, ऑप्शन सी यानी कि सा इज द राइट आंसर. किशोर मनोविज्ञान किसका अध्ययन करता है? प्रौढ़ का, किशोर का, बालक का, वृद्ध का। इसी प्रकार का एक क्वेश्चन अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि बाल, बाल मनोविज्ञान किसके अध्ययन करता है? बालक का। उसी प्रकार से यह क्वेश्चन है, किशोर मनोविज्ञान किसका अध्ययन करता है? जब किशोर मनोविज्ञान है तो वह किशोर का ही अध्ययन करेगा। ठीक है, याद करने वाली कोई बात ही नहीं है इसमें। आगे बढ़ जाते हैं, मनोविज्ञान किस प्रकार का विज्ञान माना जाता है? विधायक, नियामक, उपरोक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो मनोविज्ञान है वह विधायक विज्ञान माना जाता है। किस प्रकार का विज्ञान माना जाता है? विधायक विज्ञान। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 46 देखिए, बाल केंद्रित शिक्षा की अवधारणा मनोविज्ञान के किस संप्रदाय ने दी है? गेस्टाल्टवाद, संरचनावाद, मनोविश्लेषणवाद या फिर व्यवहारवाद। बाल केंद्रित शिक्षा की अवधारणा किस संप्रदाय ने दी है?
मनोविश्लेषणवाद ने। किसने? मनोविश्लेषणवाद ने। Option C is the right answer. बढ़ जाएंगे क्वेश्चन नंबर 47 की तरफ। मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है, यह कथन किसका है? स्किनर, वुडवर्थ, मैकडूगल, वॉटसन। यहाँ पे सही कौन है? मैकडूगल। ठीक है, मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है, ऐसा कौन कहते हैं? मैकडूगल कहते हैं। शक्ति मनोविज्ञान का प्रतिपादन किसने किया? वॉल्फ, टाइटमैन, वोन, टिचनर। सही क्या हो जाएगा इसमें? वॉल्फ। शक्ति मनोविज्ञान का प्रतिपादन किसने किया? वॉल्फ ने। ठीक है, option A is the right answer over here. Question number 49 की तरफ बढ़ेंगे। खेलों के माध्यम से बालक में कौन सा गुण विकसित होता है? सामाजिकता का, नैतिकता का, व्यावसायिकता का या फिर भौतिकता का? तो खेलों के माध्यम से बालक में सामाजिकता का गुण विकसित होता है। कैसे? किसमें? सामाजिकता का। ठीक है, खेलों के माध्यम से बालक में सामाजिकता का गुण विकसित होता है। आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है। साइकिल चलाने वाला स्कूटर चलाना सीख लेता है, यह क्या है? शून्य स्थानांतरण, लंबवत स्थानांतरण, ऋणात्मक स्थानांतरण, धनात्मक। मैंने सब्जेक्टिव टाइप में, डिस्क्रिप्टिव टाइप में ये पूरे सारे स्थानांतरण पढ़ाए हुए हैं। अगर जिस बच्चे ने क्लास देखी होगी उसको समझ में आ गया होगा। ठीक है, जब कोई चीज़ हम पहले सीख लेते हैं फिर नई चीज़ को सीखने में जब उससे हमारी मदद मिलती है तो वह क्या होता है? धनात्मक स्थानांतरण कहलाता है। ठीक है, और जब बाधा उत्पन्न हो, पहले हमने कुछ सीख लिया, अब नई चीज़ को सीखने में वो सीखा हुआ बाधा उत्पन्न करे तो वो ऋणात्मक स्थानांतरण होता है, लेकिन जब हेल्प करे तो धनात्मक स्थानांतरण होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, ये 50 क्वेश्चंस की क्लास थी और I hope कि आपको पसंद आया होगा। अगर क्लास पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। जो हमारा दूसरा चैनल है SP SIR ब्लॉग्स के नाम से, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर के हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you. Comment और लाइक जरूर करके जाइए।